पाठ दो, कैकयी का अनुताप शीर्षक, जो कि आपकी पाठ्यपुस्तक हिंदी में संकलित है। सामान्य हिंदी के विद्यार्थियों के लिए यह आपका पाठ दो है। राष्ट्रकवि मैथिलीशरण_गुप्त द्वारा रचित कैकयी का अनुताप शीर्षक की संपूर्ण व्याख्या को हम इस वीडियो में साझा करेंगे। इस शीर्षक की व्याख्या को देखने से पहले हम पाठ प्रवेश देख लेते हैं, जो कि इस प्रकार दिया गया है। प्रस्तुत काव्य पंक्तियाँ राष्ट्रकवि मैथिलीशरण_गुप्त द्वारा रचित साकेत महाकाव्य से अवतरित की गई है। देखिए, कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि साकेत महाकाव्य किसके द्वारा रचित है, तो आप लिखेंगे कि जो साकेत महाकाव्य है वह मैथिलीशरण_गुप्त जी द्वारा रचित है। कभी-कभी यह भी प्रश्न परीक्षाओं में देखने को मिलता है कि साकेत क्या है, काव्य है या महाकाव्य, तो आप लिखेंगे साकेत जो है वो महाकाव्य है। आइए फिर से एक बार पाठ प्रवेश को देखते हैं। प्रस्तुत काव्य पंक्तियाँ राष्ट्रकवि मैथिलीशरण_गुप्त द्वारा रचित साकेत महाकाव्य से अवतरित की गई हैं। वीर छत्राणी कैकयी अपने किए पर पश्चाताप करके गोमुखी गंगा के समान पवित्र हो गई हैं। कैकयी भरत के साथ राम को लौटा लाने के लिए वन में गई हैं। वह अनेक प्रकार से श्री राम का वन से अयोध्या वापस ले चलने का प्रयास करती हैं। श्री राम को वन से अयोध्या वापस ले चलने का प्रयास करती हैं। देखिए, कैकयी का अनुताप में आपने पाठ प्रवेश में देखा कि जो कैकयी हैं वो अपने किए पर पश्चाताप कर रही हैं। अपने किए से तात्पर्य यह है कि जो छत्राणी कैकयी हैं उन्होंने राजा दशरथ से दो वरदान मांगे, वर मांगे, जिसमें उन्होंने एक वर मांगा था अपने सगे बेटे भरत के लिए राजगद्दी और श्री राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास। जब उस समय जब वो वर मांगी तो सभी आहत हैं, परंतु उस समय भरत वहाँ नहीं थे। भरत उस समय ननिहाल थे और जब वो वापस अयोध्या आते हैं तो इस बात का जैसे ही उन्हें ज्ञान होता है कि उनकी माता के द्वारा ऐसा कृत्य किया गया, तो भरत बहुत नाराज़ होते हैं माता कैकयी से और फिर राम को वापस लौटा लेने के लिए वन भी जाते हैं। कैकयी को बाद में अपने किया, किए पर बहुत ज़्यादा पश्चाताप हो रहा है, तो उसी के बारे में लिखा गया है कि किए पर पश्चाताप करके वो गोमुखी गंगा के समान पवित्र हो गई हैं। तो इस चीज़ को आप देखेंगे, कैकयी का अनुताप, अनुताप का अर्थ होता है पश्चाताप, यानी पश्चाताप उन्हें फिर बाद में पश्चाताप हो रहा है कि जो मैंने किया वो गलत है। इस पद्यांश की व्याख्या जो है हम समझते हैं कि जो भरत हैं वो भातृ प्रेम से ओतप्रोत हैं और वह श्री राम जी को वापस लाने के लिए जंगल की ओर निकलते हैं। यहाँ पर जो श्री राम है वो पंचवटी में स्थित एक पत्ते की कुटिया बनाकर निवास कर रहे हैं। भरत जो हैं, जब अयोध्या से निकलते हैं तो भरत के साथ संपूर्ण अयोध्यावासी भी चलते हैं। जो अयोध्यावासी हैं, वही आप इस पाठ में देखेंगे, जहाँ भी सभा का उल्लेख होगा, वहाँ आप समझिए अयोध्यावासियों से इस सभा से तात्पर्य अयोध्यावासियों से है। तो आप प्रस्तुत जो पद्यांश है, पहला पद्यांश, इसका संदर्भ लिखेंगे कि जो प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी खंड के कैकयी का अनुताप नामक पाठ से लिया गया है, जिसके कवि मैथिलीशरण_गुप्त जी हैं। प्रसंग आप लिखेंगे कि जो भातृ प्रेम से ओतप्रोत भरत जी को, श्री राम जी को पंचवटी स्थित आश्रम जो उनका वहाँ पे वो कुटिया बना के रह रहे हैं, वहाँ से वापस लाने के लिए गए हैं, उसी बात का मनोहारी चित्रण प्रस्तुत पंक्तियों में देखने को मिलेगा। देखिए क्या है कि तद अंतर बैठी सभा उटज के आगे, नीले वितान के तले दीप बहु जागे, टकटकी लगाए नयन सुरों के थे वे, परिणामों उत्सुक उन भयातुरों के थे वे। कवि जो राष्ट्रकवि मैथिलीशरण_गुप्त हैं, उन्होंने लिखा है कि तद अंतर बैठी सभा उटज के आगे। उटज मतलब होता है पर्णकुटी, पर्णकुटी से तात्पर्य है पत्ते की कुटिया, यानी श्री राम जो हैं वो पंचवटी में पत्ते की कुटिया बनाकर रह रहे हैं, तो उटज से तात्पर्य पर्णकुटी से है, यानी पत्ते की कुटिया से है। कवि लिखते हैं कि तद अंतर बैठी सभा उटज के आगे, श्री राम जी के पत्ते की कुटिया के आगे सभा, यानी हमने आपको पहले ही बताया कि सभा से तात्पर्य अयोध्यावासियों से है, यानी भरत के साथ जितने संपूर्ण अयोध्यावासी गए हैं वह श्री राम के पत्ते की कुटिया के आगे तद अंतर बैठी, नीले वितान के तले दीप बहु जागे। उस समय के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करते हुए कवि लिखते हैं कि जो सभा है वो श्री राम के पत्ते की कुटिया के ठीक सामने बैठती है। उस सभा को देखकर ऐसा लग रहा था कि नीले आसमान के नीचे तारे रूपी दीपक जल उठे हों। तले मतलब नीचे, नीले वितान, वितान मतलब होता है आकाश, नीले आसमान के नीचे बहुत सारे तारे रूपे दीपक जल उठे हों। टकटकी लगाए नयन सुरों के थे वे, और सभी जो देवता थे वो एक टक सभा की ओर देख रहे थे। नयन सुरो मतलब अपनी आँखों से, सुरो मतलब होता है देवता, जो देवता लोग थे वो एक टक सभा की ओर देख रहे थे।
परिणामों उत्सुक उन भयातुरों के थे वे। वो क्यों देख रहे थे? वो उस सभा की ओर इस लालसा से देख रहे थे कि आखिर भरत के यहाँ आने का परिणाम क्या होगा। यानी इस परिणाम को जानने के लिए परिणामों उत्सुक, परिणाम प्लस उत्सुक, यानी परिणाम जानने के लिए वो उत्सुक थे कि भरत श्री राम जी को लाने आए हैं तो कहीं श्री राम जी भरत के आगमन को अन्यथा समझकर कोई कठोर निर्णय न ले लें, इसलिए वह भयभीत और आतुर भी थे। साथ ही परिणाम जानने के लिए उत्सुक थे देवता लोग जो आसमान से एकटक नीचे सभा को देख रहे थे, वो परिणाम जानने के लिए उत्सुक थे कि आखिर क्या होगा यहाँ इस सभा में, और साथ ही साथ भयभीत और आतुर भी थे कि कहीं जो भरत हैं उनके आगमन को श्री राम जी अन्यथा मानकर कोई कठोर निर्णय न ले लें। उत्फुल्ल करौंदी कुंज वायु रह रहकर करती थी सबको पुलक पूर्ण महमह कर। वह चंद्रलोक था कहाँ चांदनी वैसी, प्रभु बोले गिरा गंभीर निर्निधि जैसी। उत्फुल्ल करौंदी कुंज वायु रह रहकर, उत्फुल्ल मतलब होता है खिला हुआ, करौंदी कुंज वायु रह रहकर, कहते हैं कवि आगे कि जहाँ पर सभा बैठी हुई थी, यानी श्री राम जी के पत्ते की कुटिया के आगे, यानी पर्णकुटी के सामने सभा बैठी है, सभा जहाँ बैठी थी वहाँ पास में ही करौंदी कुंज मतलब करौंदे का बगीचा था, जिसमें उत्फुल्ल मतलब खिला हुआ पुष्प खिले हुए थे। वायु रह रहकर वहाँ से सुगंधित वायु रह रहकर आती थी, यानी मह मह कर, मह मह का तात्पर्य है कि वहाँ के सुगंधित वायु आती थी सुगंधों को लेकर, और सब करती थी सबको पुलकपूर्ण, और सभी को क्या कर रही थी, आनंदित कर रही थी। वहाँ पर जितने भी सभा में उपस्थित लोग थे सभी को आनंदित कर रही थी, सुख प्रदान कर रही थी। एक बार फिर से देख लीजिए, कहते हैं कि उत्फुल्ल करौंदी कुंज वायु रह रहकर, सभा जहाँ बैठी थी वहीं पास में स्थित करौंदे का बगीचा था, जहाँ पर उत्फुल्ल मतलब खिला हुआ, उसके पुष्प खिले थे, वहाँ से वायु सुगंधित होकर बह रही थी और वहाँ की सभा को, जितने भी सभा में लोग उपस्थित थे उन सभी को पुलकित यानी आनंदित कर रही थी। आगे कवि लिखते हैं कि वह चंद्रलोक था कहाँ चांदनी वैसी, प्रभु बोले गिरा गंभीर निर्निधि जैसी। वह चंद्रलोक था कहाँ चांदनी वैसी, जहाँ सभा बैठी थी वहाँ पर जहाँ सभा बैठी थी वहाँ पर चांदनी जो थी बहुत ही स्वच्छ रूप से बिखरी हुई थी, जिसे देखकर, इस स्वच्छ चांदनी को बिखरा हुआ देखकर, इस प्रकार से इतनी सुंदरता से वहाँ चांदनी बिखरी हुई थी, स्वच्छ धवल चांदनी, कि उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि स्वयं वहाँ पर चंद्रलोक हो। वह चंद्रलोक था कहाँ चांदनी वैसी। इसीलिए कवि कहते हैं कि वहाँ की चांदनी को देखकर ऐसा लग रहा था कि वह स्वयं चंद्रलोक वहाँ पर हो। प्रभु बोले गिरा गंभीर निधि, निधि जैसी। तभी श्री राम जी जो हैं वो गिरा मतलब होता है वाणी, नीर निधि मतलब होता है समुद्र। तभी जो श्री राम है वह गंभीर वाणी, गंभीर वाणी भी कैसी है, देखिए गंभीर वाणी भी कैसी है, नीर निधि मतलब समुद्र के समान। जिस प्रकार समुद्र की गहराई को नापना क्या होता है, असंभव होता है, ठीक उसी प्रकार से अथाह गहराई वाली, अथाह गंभीर वाणी में प्रभु ने बोला। और जैसे ही श्री राम बोलना प्रारंभ करते हैं, देखिए एकदम शांत वातावरण है, प्राकृतिक सौंदर्य आपने देखा कि सभी आसमान के नीचे बैठे हुए हैं। यहाँ भरत और साथ में अयोध्यावासी श्री राम के पति की कुटिया के आगे सभा लगा के बैठे हैं, एकदम शांत वातावरण है। सभी चीज़ का जिक्र करने के बाद कवि लिखते हैं कि जो श्री राम हैं, सभा जब शांत है तब वह समुद्र के समान अत्यंत गंभीर वाणी में कहते हैं। और जैसे ही श्री राम बोल, श्री राम क्या बोलते हैं, बोलना प्रारंभ करते हैं और कहते हैं कि हे भरत भद्र अब कहो अभिषिप्त अपना। अभिषिप्त मतलब होता है इच्छा या मनोकामना। हे भरत भद्र, भद्र मतलब कल्याणकारी, हे कल्याणकारी भरत अब कहो अभिषिप्त अपना, अब अपनी मनोकामना कहो। कैसी मनोकामना, कि किस मनोकामना से तुम यहाँ आए हो, या जो भी तुम्हारी मनोकामना है, क्यों तुम यहाँ आए हो, अपनी मनोकामना कहो। हे भरत भद्र अब कहो अभिषिप्त अपना। श्री राम कहते हैं कि हे भाई भरत अब अपनी मनोकामना कहो कि किस मनोकामना से तुम यहाँ आए हो। सब सजग हो गए भंग हुआ जो सपना। जैसे ही श्री राम गंभीर वाणी में भरत से पूछते हैं तो श्री राम की इन प्रश्नों को सुनकर वहाँ पर जो उपस्थित सभा थी, सब, सबसे तात्पर्य सभा अयोध्यावासी जो थे सब सजग हो गए। भंग हुआ जो सपना, उन सभी के सजग होने को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे सब स्वप्न देखते देखते अचानक से जाग उठे हो। श्री राम की इन बातों को सुन करके भरत जो हैं वह कहते हैं श्री राम से कि हे आर्य रहा क्या भरत अभिषिप्त अब भी।
मिल गया अकंटक राज्य उसे जब तब भी। पाया तुमने तरु तरे अरण्य बसेला, रह गया अभिषिप्त शेष तद्यपि क्या मेरा। तन तड़प तड़प कर तप्त तात ने त्यागा, क्या रहा अभिषित और तथापि अभागा। हाँ इसी अयस के हेतु जनन था मेरा, निज जननी ही के हाथ हनन था मेरा। अब कौन अभिषिप्त आर और आर्य वह किसका, संसार नष्ट है भ्रष्ट हुआ घर जिसका। मुझसे मैंने ही आज स्वयं मुँह फेरा, हे आर्य बता दो तुम ही अभिषिप्त मेरा। तब जो भरत हैं वो बोलना प्रारंभ करते हैं श्री राम जी के प्रश्न को सुनकर और कहते हैं कि हे आर्य रहा क्या भरत अभिषिप्त अब भी? हे आर्य श्रेष्ठ, क्या भरत की कोई इच्छा अब भी शेष है? देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है, यानी वो पूछ रहे हैं। कहते हैं भरत बहुत भावुकता के साथ कह रहे हैं कि मेरी कोई भी मनोकामना शेष नहीं रही, मिल गया अकंटक राज्य उसे जब तब भी। मुझे तो बिना किसी अकंटक मतलब बिना किसी बाधा के ही राज्य मिल गया, तो मेरी अब कोई भी मनोकामना शेष नहीं रह गई। जिसे बिना किसी बाधा के ही राजपाट मिल गया, उसकी आखिर कौन सी मनोकामना शेष हो सकती है। पाया तुमने तरु तले अरण्य बसेरा, आपने तरु तले, तरु मतलब होता है वृक्ष, वृक्षों के नीचे आपको अरण्य बसेरा बनाकर रहना पड़ रहा है। रह गया अभिषिप्त शेष तद्यपि क्या मेरा। तो आप ही बताइए कि इसके बावजूद भी क्या मेरी कोई अभिषिप्त मतलब इच्छा शेष मतलब बची हुई होगी। देखिए जब भरत बोलना प्रारंभ करते हैं, श्री राम के प्रश्नों का उत्तर देते हैं, तो कहते हैं कि हे श्रेष्ठ, भरत की अब कोई भी मनोकामना शेष नहीं है। मिल गया अकंटक राज्य उसे जब तब भी, जिसे बिना किसी बाधा के ही राज्य मिल गया। पाया तुमने तरु तले अरण्य बसेरा, आप वृक्षों के नीचे अरण्य बसेरा बनाकर रह रहे हैं। रह गया अभिषेक शेष तद्यपि क्या मेरा, क्या इसके बावजूद भी मेरी कोई इच्छा शेष मतलब बची हुई होगी। तन तड़प तड़प कर तप्त तात ने त्यागा। आगे भरत बहुत भावुकता के साथ कहते हैं कि पिता ने तड़प तड़प कर अपने तन तड़प तड़प कर, तन मतलब होता है शरीर, ठीक है, तड़प तड़प कर तप्त तात ने त्यागा, तात मतलब पिता। भरत भावुकता के साथ कहते हैं कि पिता ने तड़प तड़प का अपना शरीर त्याग दिया। क्या रहा अभिषिप्त और तथापि अभागा। तड़प तड़प कर तात्पर्य यह है कि जो दशरथ हैं वो श्री राम जी के चौदह वर्ष का जब वनवास मिलता है और श्री राम जी जब निकल जाते हैं घर से, और पंचवटी में आपने पढ़ा कि पहले पंक्तियों में कि पंचवटी में अपना कुटिया बनाकर रहना है तो श्री राम जी के अयोध्या छोड़ने के बाद जो दशरथ हैं वो पुत्र वियोग में रहते हैं और फिर वो अपने पुत्र वियोग में तड़प तड़प कर अपने प्राणों को त्याग देते हैं। तो इसी से तात्पर्य यहाँ पर है कि तन तड़प तड़प कर तप्त तात ने त्यागा। यहाँ भरत जो है वो श्री राम जी को कहते हैं बड़ी भावुकता के साथ कि जो पिताजी हैं उन्होंने तड़प तड़प कर अपने प्राण त्याग दिए। क्या रहा अभिषित और तथापि अभागा? क्या मतलब इसके बावजूद भी क्या इस अभाग्य की कोई मनोकामना होगी? हाँ, इसी अयस के हेतु जनन था मेरा। शायद इसी अयस मतलब बुराई को सुनने के लिए मेरा जन्म हुआ था। निज जननी ही के हाथ हनन था मेरा। निज मतलब अपनी, जननी मतलब माता। मेरी अपनी ही माता के द्वारा मेरा हनन किया गया, यानी मेरी चारित्रिक हत्या की गई। कहने का मतलब यह चारित्रिक हत्या से तात्पर्य है कि उन पर विभिन्न प्रकार के दोष लगे कि भरत के ही, ही कहने पर उनकी माता ने उनके लिए राजगद्दी मांगा होगा। वही कहते हैं कि हाँ, इसी अयस के हेतु जनन था मेरा, हाँ इसी अपयस, इसी बुराई को सुनने के लिए शायद मेरा जन्म हुआ था। बहुत भावुकता के साथ इन बातों को भरत कह रहे हैं और कहते हैं, निज जननी ही के हाथ हनन था मेरा, मेरी ही माता के द्वारा मेरी चारित्रिक और मानसिक हत्या कर दी गई। अब कौन अभिषित और आर्य वह किसका, अब कौन सी मनोकामना और हे श्रेष्ठ और किस लिए। संसार नष्ट है भ्रष्ट हुआ घर जिसका। आगे जो भरत हैं वो कह रहे हैं कि जिस व्यक्ति का संपूर्ण संसार जो उसके पिता थे वह नष्ट हो गया और घर पूरी तरह टूट गया, उसकी और कौन सी मनोकामना होगी। मुझसे मैंने ही आज स्वयं मुँह फेरा। मैं स्वयं से इतना लज्जित हूँ कि मैंने स्वयं से मुँह फेर लिया है, यानी मैं खुद से नज़रें नहीं मिला पा रहा हूँ। हे आर्य बता दो तुम ही अभिषिक्त मेरा। हे श्रेष्ठ, अब आप ही बता दीजिए कि उस भरत की कौन सी इच्छा होगी। भरत इन बातों को जब बोल रहे हैं तब श्री राम भरत की मनोदशा को समझते हैं। भरत के इन वचनों को सुन करके श्री राम जो हैं वह प्रभु ने भाई को पकड़ हृदय पर खींचा, अपने हृदय से लगा लेते हैं और रोदन जल से सविनोद उन्हें फिर सींचा। फिर उनकी बातों को सुनकर बहुत आनंदित हैं और वह क्या करते हैं, बहुत भावुक होकर के अपने छोटे भाई भरत को अपने हृदय से लगा लेते हैं और कहते हैं कि उसके आशय की थाह मिलेगी किसको, जनकर जननी ही जान न पाई जिसको। उसके आशय की थाह मिलेगी किसको।
उस भरत के हृदय की गहराई को भला कौन समझ सकता है? जनकर जननी जान ही, जनकर जननी ही जान न पाई जिसको जिसको जन कर मतलब जन्म देकर जिसकी माता ही न जान पाई। भरत से श्री राम क्या कर रहे हैं? गले लगाने के बाद बहुत भाव विभोर हैं और कहते हैं कि उस भरत की उच्च भावों की गहराई को भला कौन समझ सकता है कि भरत क्या चाहते थे? मतलब उनके हृदय में क्या था? क्या वो कभी अपने भाई के लिए वनवास चाहते थे या कोई भी चीज़ है? जब उनको जन्म देने वाली उनकी माता ही नहीं समझ पाई तो भला और कौन समझ सकता है? देखिए, दोनों जो पंक्तियाँ हैं, दोनों जो आपका पद्यांश है, इन दोनों पद्यांशों का काव्य सौंदर्य आप इस प्रकार लिखेंगे कि भाषा जो है वो साहित्यिक खड़ी बोली है, शैली प्रबंधनात्मक है, अलंकार, उपमा और अनुप्रास का प्रयोग आप देखेंगे। रस शांत है, शब्द शक्ति लक्षणा, गुण प्रसाद का प्रयोग किया गया है। आगे देखिए, कहते हैं कि जब राम भरत से कहते हैं कि उसके आशय की थाह मिलेगी किसको, उस भरत के हृदय की गहराई को भला कौन समझ सकता है जिसे जन्म देने वाली माता ही नहीं समझ पाई। तो अब आगे देखिए, कहते हैं, कवि लिखते हैं कि श्री राम जो हैं वो कैकई को संबोधित करते हुए जब भरत के बारे में इन बातों को कहते हैं कि उनकी माता ही नहीं समझ पाई, तब वो कैकई राम से क्या कहती हैं? उस समय कहती हैं कैकई राम से, यह सच है तो अब लौट चलो तुम घर को। हे राम, यदि यह तुम्हारी बात सत्य है कि मैं माँ होते हुए भी भरत के हृदय की गहराई को नहीं समझ पाई कि वो कभी भी अपने भाई के विरुद्ध नहीं जाएगा, अगर मैं यह बात तुम सच कह रहे हो तो अब तुम घर को वापस लौट चलो। चौंके सब सुनकर अटल कैकई स्वर को। जैसे ही श्री राम से माता कैकई यह बात कहती हैं तो वहाँ पर उपस्थित सब मतलब उपस्थित जो सभा है यानी अयोध्यावासी हैं, कैकई के अटल, अटल मतलब होता है स्थिर, दृढ़ स्वर को सुनकर सभी चौंक उठे। सबने रानी की ओर अचानक देखा, संपूर्ण सभा अचानक से रानी की ओर देखने लगती है। वैधव्य तुषार आवृता यथा विधुलेखा। तुषार आवृता मतलब होता है तुषार से घिरा हुआ या ढका हुआ। विधुलेखा मतलब होता है चंद्रमा की किरणें। वैधव्य मतलब विधवापन। उस समय जो रानी है वो सफ़ेद साड़ी पहने हुए थी।
और उस समय विधवा के वेश में वह सफ़ेद वस्त्र धारण किए हुए ऐसी प्रतीत हो रही थी, मानो चंद्रमा की किरणें ओस से ढकी हुई हों। कहते हैं कि जैसे ही जो कैकेयी हैं वो कह रही हैं श्री राम से कि अगर यह बात सत्य है कि मैं भरत को जन्म देने के बाद भी नहीं समझ पाई, अगर तुम भी यह बात मानते हो और ये जान, अगर तुम निर्दोष मानते हो भरत को तो वापस तुम घर को लौट चलो। तो जो कैकई हैं, जब श्री राम से इन बातों को कहती हैं तो वहाँ पे उपस्थित जो सभा है, अचानक से कैकई के अटल स्वर को मतलब दृढ़ स्वर को सुनकर चौंक जाती है कि जिस कैकई ने राम के लिए वनवास मांगा था, आज वही उनसे लौटने का आग्रह कर रही हैं। और सभी क्या है, सबने रानी की ओर अचानक देखा, सभी रानी की ओर अचानक से देखने लगे। वैधव्य तुषार आवृता यथा विधुलेखा, वैधव्य मतलब विधवापन के जो वेश है, मतलब सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है कैकई, सभी क्या देख रहे हैं कि सफ़ेद वस्त्र धारण किए हुए जो कैकई उस समय ऐसी प्रतीत हो रही थी कि विधु लेखा मतलब चंद्रमा की किरणें हैं वह उस से ढकी हुई होती हैं। जिस प्रकार ढकी हुई मतलब ऐसा लग रहा था कि मानो कोहरे से ढकी हुई वह चांदनी हो। बैठी थी अचल तथापि असंख्य तर, तरंगा। चूँकि वह जो कैकई हैं वो अचल मतलब स्थिर सभा में बैठी हुई थी, तथापि असंख्य तरंगा, फिर भी उनके हृदय में असंख्य प्रकार की तरंगें उठ रही थी। जिस प्रकार से समुद्रों में लहरें उत्पन्न होती हैं, ठीक उसी प्रकार से जो कैकई हैं, कवि लिखते हैं कि बैठी थी अचल, वह अचल बैठी हुई थी, फिर भी उनके हृदय में उस समय विभिन्न प्रकार की असंख्य प्रकार की तरंगे लहरें उठ रही थीं। वह सिंघनी अब थी हा गोमुखी गंगा। सिंघनी जैसा रूप धारण करने वाली कैकई आज गोमुख गंगा के समान शांत और स्थिर थी। यानी जो कैकई जिसने कभी सिंघनी के समान अब वर मांगा था, जिसमें उन्होंने अपने पुत्र के लिए राजगद्दी और श्री राम के लिए वन की कामना की थी, सिंघनी का रूप धारण करके आज वही कैकई गोमुख गंगा के समान शांत और शीतल थी। गोमुख गंगा से तात्पर्य देखिए, गोमुख से गंगा निकलती है और जब गंगा निकलती है गोमुख से तो उस समय वो क्या होती है, शांत होती है, शीतल होती है और बहुत ही पवित्र होती है। उसके बाद धीरे धीरे उसका वेग बढ़ता है, फिर वो मतलब अशुद्ध होती जाती है गंगा। तो बाकी चीज़ें गंगा जो है वो पवित्र है, शीतल है, शांत है, ठीक है। जब गोमुख से निकलती है तो उसी उसी गंगा का यहाँ पे चित्रण किया गया है कि जो कैकई हैं, जो कभी सिंघनी का रूप धारण करके उन्होंने ये वर मांगा था, आज वही गोमुख की गंगा के समान अत्यंत क्या हो गई हैं, शीतल हो गई हैं, शांत हो गई हैं, पवित्र हो गई हैं। और उनके मुख से इस समय क्या है, कल्याणकारी, जैसे गंगा जल बहुत ही पवित्र होता है, कल्याणकारी होता है, ठीक उसी प्रकार से गंगा जल के समान उनके मुख से इस समय बहुत ही मधुर शब्द निकल रहे थे। आगे कहती हैं कैकई, हाँ जनकर भी मैंने न भरत को जाना, कि यह बात सत्य है कि मैं जन्म देकर भी भरत को नहीं जान पाई। यह सब सुन लें, सब सब यानी यहाँ पर उपस्थित जितने भी लोग हैं सभी यह बात सुन लें, तुमने स्वयं अभी यह माना, तुमने यानी श्री राम ने अभी इस बात को स्वीकार किया है। यह सच है तो फिर लौट चलो घर भैया। तब जो भरत भरत की माता कैकेयी हैं, वो कहती हैं अगर यह बात तुम सच मानते हो तो तुम वापस घर को लौट चलो और तुम फिर उसके बाद जो भी मुझे दंड देना चाहते हो मैं स्वीकार कर लूँगी, परंतु तुम वापस घर को लौट चलो। अपराधीन मैं हूँ तात तुम्हारी मैया, क्योंकि हे तात, हे पुत्र, मैं ही तुम्हारी क्या हूँ, अपराधी, सॉरी तात मतलब पिता, हे पुत्र मैं ही तुम्हारे और तुम्हारे पिता, तात मतलब तुम्हारे पिता की अपराधीन हूँ, इसलिए तुम्हें जो भी मुझे दंड देना होगा मुझे मैं सहर्ष स्वीकार लूँगी और तुम वापस क्या करो, घर को लौट चलो। आज जो है चूँकि हम पहले ये बता देते हैं आपका जो काव्यगत सौंदर्य है। देखिए काव्यगत सौंदर्य में आप लिखेंगे शैली प्रबंधनात्मक, भाषा साहित्यिक खड़ी बोली, अलंकार, उत्प्रेक्षा, उपमा एवं रूपक का प्रयोग आपको प्रस्तुत पंक्तियों में देखने को मिला। रस शांत है, शब्द शक्ति लक्षणा, गुण प्रसाद, छंद समय का प्रयोग किया गया है। तो आज के लिए इतना ही, फिर से हम जुड़ेंगे आगे की व्याख्या को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, महादेव। घर रहिए, सुरक्षित रहिए।